लॉकडाउन के बीच बीती रात एक भीषण हादसा हो गया। तेज रफ्तार से आ रही एक कार ने Traffic Signal को सड़क से उखाड़ फेंका। गनीमत है किसी की जान नहीं गई।
सड़क पर औंधे मुंह गिरा Traffic Signal, टुकड़े टुकड़े हुआ डिवाइडर और चकनाचूर एक कार। पूरा माहौल गवाही दे रहा है कि यहां जो कुछ हुआ वो बेकाबू रफ्तार का ही कहर है। हालात देखकर तो यही लग रहा है कि कोई अनहोनी जरूर हुई होगी, लेकिन खुशकिस्मती रही कि इतने भीषण हादसे के बावजूद कार सवार तीनों लोगों की जान बच गई और इसकी बड़ी वजह रही कार के सेफ्टी बलून जो टक्कर लगते ही खुल गए, जिसके चलते सवारों को कोई बड़ी चोट नहीं आई। हादसा बीती रात राजधानी Delhi में हुआ। अरुणा आसफ अली रोड पर तेजी से आ रही इस कार ने किशनगढ़ चौराहे पर मुड़ते वक्त संतुलन खो दिया और Traffic Signal के खंभे से जा टकराई। टक्कर इतनी भीषण थी कि डिवाइडर के बीचों बीच लगा पोल उखड़कर धराशायी हो गया और कार पलटियां खाकर सड़क पर खड़ी हो गई। चश्मदीदों के मुताबिक कार सवारों की हालत देखकर लग रहा था कि वो नशे में हैं, जिसके चलते हादसा हुआ, लेकिन कार सवार इससे इनकार कर रहे हैं।
किसी बंदे को कोई चोट वोट आई है?
नहीं नहीं, चोट तो किसी के नहीं है।
किसी के नहीं। गाड़ी में कितने बंदे थे?
तीन लोग थे।
तीन लोग थे। गाड़ी जो चला रहे थे नशे वशे में तो?
नहीं नहीं, ठीक थे।
ठीक है।
गनीमत यह भी रही कि लॉकडाउन के चलते सड़क पर लोग बेहद कम थे, लिहाजा दूसरा कोई शख्स इस हादसे की चपेट में नहीं आया। पुलिस ने कार सवार तीनों युवकों का मेडिकल करवाया है। रिपोर्ट में अगर इनके नशे में होने की पुष्टि हुई तो उसके हिसाब से आगे की कार्रवाई की जाएगी। अमरदीप कुमार, Delhi, Aaj Tak.
फिलहाल हम रुक रहे हैं एक ब्रेक के लिए, फौरन लौटेंगे और खबरों के साथ। देखते रहिए Aaj Tak.